नमस्कार, अंचल की बात में आपका स्वागत है। DHAMTARI का रेलवे स्टेशन अपनी कहानी खुद बयां करता है। छोटी लाइन के इस स्टेशन में दिन में कुल तीन बार रेलगाड़ी पहुंचती है और लगभग दस गुने मुसाफिर। स्टेशन पर एक अधिकारी और दो कुली हैं जो पूरी व्यवस्था संभाले हुए हैं। DHAMTARI के स्टेशन की बदहाल व्यवस्था पर एक रिपोर्ट।
DHAMTARI का रेलवे स्टेशन सन्नाटों से खचाखच भरा होता है। वीरानी की निगहबानी में महफूज छोटी लाइन के इस रेलवे स्टेशन से बेटिकट यात्रियों को न गिने तो कोई यात्री ही हाथ नहीं आते। यानी शून्य से सीफर तक का सफ़र बड़े आराम का है। कुल जमा तीन बार यहाँ रेलगाड़ी आती है। अब उसके आने जाने का समय बताकर कोई क्यों झूठा बने। इस स्वच्छ और शांत पड़े रेलवे स्टेशन में एकमात्र कर्मचारी सभी ज़रूरी जिम्मेदारियां बखूबी पूरी कर लेता है और वो अकेला काफ़ी भी है। इस पर भी समय न बचने की कोई मारामारी नहीं।
सब वहाँ रेलवे स्टेशन खाना खाने गए, रोटी खाने गए।
रोटी खाने गए?
हाँ।
तो ये क्या दिन में ऐसी कितने स्टाफ है यहाँ पर?
यह एक ही है।
एक आदमी का स्टाफ है।
बस।
TRAIN कितने बजे आएगी अभी वाली?
अभी साढ़े तीन बजे आएगी।
दिन में कितनी बार TRAIN आती जाती है?
तीन बार। वो तुम्हारे कटिंग पे कोई आदमी नहीं रहता।
अच्छा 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 अच्छा। तो हर स्टेशन पे, हर कटिंग पे उतर के आदमी को खुद खोलना पड़ता,
खुद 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 खोलता है, खुद बंद करता है वो।
इस कारण TRAIN लेट होती
इस छोटी लाइन में सब कुछ छोटा छोटा है। छोटी सी रेल, छोटी सी मात्रा में कुली, जिनकी उम्मीद भी इस छोटी TRAIN से छोटी ही है।
अब कुछ कमाई नहीं।
दिन भर में कितना कमा लेते हो?
दिन भर में अभी TRAIN ही है नहीं तो कोई ठिकाना नहीं, माल ही नहीं आता है।
हाँ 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 हाँ, माल नहीं आता फिर भी कुछ तो लोग तो उठाते होंगे।
हाँ हाँ। हाँ, ऐसे उठा लेता हूँ तो वही पंद्रह बीस तीस रुपये मिल जाता है।
इस रेल से कितना छोटा राजस्व भी शासन को जाता होगा अनुमानित है। रायपुर से निकलने या रायपुर से होकर निकलने वाली दो तरह की रेलवे पात बिल्कुल दो तरह की हैं। कहाँ तो एक तरफ से जनशताब्दी एक्सप्रेस जाती है और कहाँ तो दूसरी तरफ से रायपुर से DHAMTARI पहुंचने में जनता को एक शताब्दी के गुजर जाने का गुमा होता है। कारण में जाएं तो महसूस होता है कि छोटी लाइन की ये रेल कुछ ज़्यादा ही स्वावलंबी होती हैं। यहाँ तक कि रायपुर से DHAMTARI के बीच मिलने वाले तकरीबन 10-12 रेलवे फाटकों को बंद करने और खोलने का काम भी इन TRAIN के गार्डों को खुद करना होता है। जिम्मेदारी समय पर भारी है। फिर भी इस TRAIN से सफ़र करने वाले इसी TRAIN से यात्रा करते हैं। सफ़र ख़ास, सफ़रनामा ख़ास। शायद कहते हों, कभी खुशी से खुशी की तरफ नहीं देखा, तुम्हारे बाद किसी की तरफ नहीं देखा। मैं जानता हूँ तेरा इंतज़ार लाजिम है, तमाम उम्र घड़ी की तरफ नहीं देखा।